नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Hello Hindustan में। दोस्तों, आज हम आपको पनीर से होने वाले कुछ फायदे बताने वाले हैं। पनीर एक ऐसी चीज है जिसे नमकीन और मीठे दोनों रूप में खाया जा सकता है। स्नैक्स लेकर डेजर्ट और डिनर की सब्जी बनाने में भी पनीर का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है। पनीर की सब्जी को हर उम्र में लोग बहुत चाव से खाते हैं, क्योंकि पनीर ना सिर्फ खाने में स्वादिष्ट होता है बल्कि इसका सेवन हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। आपको बता दें दोस्तों कि पनीर प्रोटीन का एक बहुत अच्छा स्रोत होता है। जो पुरुष अपने शरीर को ताकतवर और मजबूत बनाना चाहते हैं, उनके लिए पनीर का सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि पनीर के सेवन से मांसपेशियों के निर्माण में तेजी आती है। बहुत से ऐसे बड़े-बड़े पहलवान हैं जो सुबह में कच्चा पनीर का सेवन करते हैं। पनीर का सेवन बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में बहुत ही सहायक होता है, इसीलिए सप्ताह में एक बार बच्चों को पनीर का सेवन जरूर करना चाहिए। पनीर कैल्शियम का भी बहुत अच्छा स्रोत होता है, जो हड्डियों और दांतों की मजबूती प्रदान करता है। अगर आप लंबे समय तक स्वस्थ रहना चाहते हैं तो पनीर का सेवन जरूर करें। तो दोस्तों, आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी या आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।